हमीरपुर में नहीं रुक रही है दुष्कर्म की घटनाएं। 14 वर्षीय नाबालिग लड़की से हुआ दुष्कर्म, दुकानदार बना हैवान। सामान लेने गई नाबालिग को पहले दुकान के अंदर खींचा, फिर दरवाजा बंद करके किया दुष्कर्म। दुकान में माचिस लेने गई नाबालिग से हुआ दुष्कर्म, पुलिस ने मुकदमा किया दर्ज। पूरा मामला जनपद हमीरपुर के बीमौर थाना क्षेत्र पाटनपुर गांव का है, जहां पर एक बार फिर हैवानियत की सारी हदें पार कर दी गई है। एक तरफ सरकार महिलाओं के लिए मिशन शक्ति अभियान चला रहा है, तो वहीं दूसरी तरफ महिलाओं के ऊपर अत्याचार जारी है। ताजा मामला पाटनपुर गांव का है, जहां एक 14 वर्षीय किशोरी के साथ दुष्कर्म की घटना सामने आई है। पीड़ित के परिजनों के मुताबिक लड़की को माचिस लेने के लिए दुकान भेजा था, तभी उपरोक्त दुकानदार ने लड़की को पहले दुकान के अंदर खींचा, फिर उसके साथ दुष्कर्म किया। लड़की जब चंगुल से छूटकर घर आई तब उसने अपनी आप बीती बताई। लड़की खून से लथपथ थी। परिजनों को जैसे ही घटना की जानकारी हुई, वैसे ही आरोपी के खिलाफ थाने में शिकायत कर दी। फिलहाल तहरीर के आधार पर पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके आरोपी को जेल भेज दिया है।
हमारी बच्ची दुकान गई थी माचिस लेने। लड़के ने हमारी बच्ची को जैसे वो दरवाजे में पहुंची दुकान के, जैसे उसने खींच के अंदर कर लिया, उसके साथ में गलत काम किया। इसके बाद वो बच्ची रोती हुई घर आई, जो कि हम लोग घर में नहीं थे, हम हमीरपुर में थे। अपनी माता जी की आँखें साफी करवाना था, हमीरपुर में जांच वाँच करवाना था, तो हम हमीरपुर चले आए थे। हमारी वाइफ चली गई थी हार बकरी चराने। इसके बाद वो आई तो लड़की ने रो के अपनी माँ से बताया। फिर हम जब शाम के सब लोग पहुँचे, उसके दरवाजे गए, उसको उड़ाना दिया, बताया, मगर वहाँ गए तो वो लड़का नहीं मिला।
कल शाम 5 बजे 14 साल की एक अनुसूचित जात की लड़की आई थी दुकान पर माचिस लेने। दुकान पर उसने कहा माचिस निकाल लो। उसी दौरान उसने दुकान का दरवाज़ा बंद कर दिया और उसके साथ बलात्कार किया। लड़की ने अपनी माँ को बताया जाके, तो उसका पिता आ गया, तो उसकी माँ ने पिता को बताया। फिर सब लोगों ने थाने पर जाके मुकदमा लिखाया गया। इस संबंध में अभियोग पंजीकृत कर लिया गया है। धारा 376 SC/ST act और पॉक्सो एक्ट का अभियुक्त को गिरफ्तार कर लिया गया। लड़की को मेडिकल के लिए भेजा गया है। लड़की ने बयान दिया है, जो उसके आधार पर कार्रवाई की जा रही है। इसमें कोई कुछ मीडिया वालों ने नशीला पदार्थ खिलाकर लगाया, अपने मनगढ़ंत बात बताई है, ऐसी कोई बात नहीं है।
हमीरपुर UP से अनिल कुमार की रिपोर्ट।